नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको गणगौर की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में भगवान शिव और माँ गौरी की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए ये कहानी। किसी गांव में सात लड़कियां रहती थीं। सातों लड़कियां बहुत अच्छी सहेलियां थीं। उनमें से एक लड़की बहुत गरीब थी और बाकी की छह लड़कियां बहुत धनवान थीं। एक बार की बात है, गणगौर का त्योहार आया तो छह धनवान लड़कियों ने गणगौर का व्रत रखने की सोची और अपनी उस गरीब सहेली से भी व्रत रखने के लिए कहा, लेकिन उस लड़की ने व्रत रखने से मना कर दिया। तब उसकी सहेली उसके घर गई और उसकी माँ से कहा, चाची देखो हम गणगौर का व्रत रख रहे हैं, आप आपकी बेटी से भी कह दो कि वो भी हमारे साथ व्रत रखे। तब माँ ने कहा, देखो बेटी, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे यहाँ खाने को कुछ भी नहीं है, तो मेरी बेटी व्रत कैसे करेगी। तब उन सारी सहेलियों ने कहा कि चाची, ये एक एक दिन हम सबके यहाँ खाना खा लेगी तो इसका व्रत पूरा हो जाएगा। सहेलियों की जिद करने पर उस गरीब लड़की की माँ तैयार हो गई अपनी बेटी को व्रत रखवाने के लिए। फिर सब सहेलियों ने मिलकर व्रत रखा और वह रोज एक एक सहेली के घर खाना खाती। इस तरह छह दिन निकल गए। सातवें दिन उस लड़की की सहेलियों ने उससे कहा कि आज हम सब तुम्हारे यहाँ खाना खाने आएंगे। तुमने छह दिन हमारे यहाँ खाना खाया है, अब हम सब तुम्हारे यहाँ खाना खाएंगे। तब लड़की ने कहा, मैंने तो तुम सबसे पहले ही मना किया था, लेकिन तुम सभी नहीं मानी। हम बहुत गरीब हैं, तुम्हें खाना कैसे खिलाएंगे। लेकिन उसकी सहेलियां नहीं मानी। लड़की मायूस हो गई। लड़की मायूस होकर अपने घर गई और उसने अपनी माँ से कहा, माँ, कल मेरी सारी सहेलियां अपने घर खाना खाने आएंगी। माँ ने कहा, बेटी, मैंने तो तुमसे पहले ही मना किया था, इन सब की बातों में मत आओ। ये कहकर माँ उसे डांटने लगी। लड़की दुखी होकर रोती हुई जंगल की तरफ चली गई और वहाँ एक पेड़ के नीचे बैठ गई और वहीं सो गई। वहीं से माँ पार्वती और भगवान शिव गुजर रहे थे। जब माँ पार्वती ने उस लड़की को देखा तो कहा, प्रभु, ये लड़की हमारी शरण में आई है, इसकी मदद करनी चाहिए। तब भगवान शिव ने कहा कि दुनिया में बहुत लोग हैं, किस किस को देखूं? तब माँ पार्वती ने कहा, प्रभु, हमें इस लड़की की मदद करनी होगी। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो मनुष्य क्यों हमारा पूजा पाठ करेंगे, कौन हम पर विश्वास करेगा। तब भगवान शिव और माँ पार्वती उस लड़की के पास गए। माँ पार्वती ने कहा, उठो बेटी, क्या बात है, तुम बहुत दुखी हो।
तब वह लड़की बोली, मैंने गौरी माँ का व्रत किया, छह दिन अपनी सहेलियों के घर खाना खाया। अब मेरी सारी सहेलियां मेरे घर पर खाना खाना चाहती हैं और मैं बहुत गरीब हूँ, उन्हें खाना कैसे खिलाऊं? यह सुनकर भगवान शिव और माँ पार्वती को उस पर दया आ गई। तब माँ पार्वती ने कहा, बेटी तुम ये कंकड़ पत्थर इकट्ठे करके अपने घर ले जाओ और इन्हें घर के चारों कोनों में डाल देना और बचे हुए पत्थर पानी में डाल देना। लड़की से जितने पत्थर कंकड़ उठे उसने उठा लिए और अपने घर की तरफ चल दी। माँ पार्वती ने कंकड़ पत्थर से भरी टोकरी पर हाथ लगा दिया। लड़की अपने घर आ गई और माँ पार्वती ने उससे जैसा करने को कहा उसने वैसा ही किया और फिर वह सो गई। सुबह हुई तो उसकी माँ ने कहा कि आज तुम्हारी सहेली खाना खाने आएंगी, तुम उन्हें क्या खिलाओगी? तब बेटी ने कहा, माँ वह कमरे खोलकर देखो। माँ ने कमरा खोला तो देखकर दंग रह गई। वहाँ हीरे मोती जगमगा रहे थे। माँ ने अपनी बेटी से पूछा, बेटी ये सब तुम कहाँ से लाई हो? लड़की ने कहा, माँ यह सब मुझे भगवान शिव और माँ पार्वती ने दिया है और वह मुझसे बहुत प्रसन्न है। माँ उसमें से एक हीरा बाजार में लेकर गई। उसने हीरा बेचकर सारा सामान खरीद लिया और अपने घर आ गई। घर आकर उसने खाना बनाया। लड़की की सारी सहेलियां खाना खाने उसके घर आईं। लड़कियों ने देखा कि उसके घर पर बहुत धन हो गया है। लड़कियों ने खाना खाया और बस खेलने लगी। खेलते खेलते शाम हो गई। जब लड़कियां घर नहीं पहुंची तो उनकी माँ को चिंता होने लगी कि हमारी लड़कियां अभी तक नहीं आईं, वो भूखी होंगी। फिर उन लड़कियों की माँ खाना लेकर उस लड़की के घर गई। उन लोगों ने जब उस लड़की के घर में सब कुछ देखा तो वो दंग रह गई। उन्होंने उस लड़की से पूछा, बेटी कल तो तुम्हारे घर में कुछ भी नहीं था, आज ये वैभव कहाँ से हो गया? तब लड़की ने कहा, मुझ पर भगवान शिव और गौरी माँ की कृपा हुई है। और उसने सारी बात उन्हें बता दी। लड़की की बात सुनकर उसमें से एक लड़की की माँ को बहुत ईर्ष्या हुई और घर जाकर उन्होंने अपनी बेटी से कहा, बेटी तू भी टोकरी लेकर जंगल में चली जा, भगवान शिव और माँ पार्वती हमें भी धनवान बना देंगे, हमें भी धन देंगे। तब उसकी बेटी ने कहा, माँ भगवान भूखे को तृप्त करते हैं, धनवान को नहीं। माँ फिर भी नहीं मानी और अपनी बेटी को जंगल में भेज दिया। लड़की जंगल में जाकर सो गई। तब भगवान शिव और माँ पार्वती आए और उससे कहा, बेटी तुम सो रही हो या जाग रही हो? तब लड़की ने कहा, मैं जाग रही हूँ। तब लड़की ने कहा, मेरे घर मेरी सहेलियाँ खाना खाने आएंगी, पर मेरे घर कुछ भी नहीं है, मैं इसी चिंता में हूँ। तब भगवान ने कहा, सुबह उठकर तुम बगीचे से पत्ते ले जाना। लड़की सुबह बगीचे से ढेर सारे पत्ते ले गई और अपनी माँ को भी दे दिए। लड़की ने कहा, माँ, जब लड़कियाँ खाना खाने आए तो ये उबाल कर दे देना। लड़की अपनी सहेलियों को अपने घर खाने पर बुलाकर ले आई। माँ ने पत्तियाँ उबाली। लड़की ने जैसे ही बर्तन खोला तो देखा उसमें तो कीड़े भरे हैं। लड़की डर गई। फिर वह लड़की उस गरीब लड़की के घर गई और पूछा, तुम्हारे घर पर धन और मेरे घर पर कीड़े, ऐसा क्यों? तब उसकी माँ ने कहा, बेटी, भगवान भूखे और सच्चे को देते हैं। तब लड़की उसकी माँ के पैर पकड़ने लगी। माँ ने कहा, मेरे पैर मत पकड़ो, भगवान शिव और माँ पार्वती के पैर पकड़ो। तब वह लड़की भगवान शिव और माँ पार्वती के पास गई और उनके पैर पकड़ लिए। तब ईश्वर जी ने कहा, इसमें से आधा धन उस गरीब लड़की को देना, तो ही मैं ये माया समेटूंगा। लड़की ने घर जाकर आधा धन उस गरीब लड़की को दे दिया। साथ में वह गाली भी दे रही थी, इसलिए सांप और एक बिच्छू उसके घर में रह गए। वह फिर भगवान के पास गई तो भगवान ने कहा, तुम्हारे पास अभी भी दो सुई बची हैं, इसमें से एक सुई उस लड़की को दे देना, तो वह सांप और बिच्छू भी चले जाएंगे। उस लड़की ने वैसा ही किया और भगवान से माफी मांगी। जय हो भगवान शिव की, जय हो माँ पार्वती की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।